नमस्कार साथियों, आप सभी का study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। हम सॉल्व करेंगे प्रीवियस ईयर पेपर पटवारी के। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पर मैं फिफ्टी प्रश्न लेकर आई हूँ। आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि आ, वो भी इन प्रश्नों को सॉल्व करें और अपना मूल्यांकन कर सके। आपके पास ओनली अब मान के चलें तो बीस दिन बचे हैं और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं बीस दिन में आपको अच्छे से अच्छी तैयारी करवा सकूँ, आपके लिए मॉडल पेपर ला सकूँ। तो अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, लाइक कीजिए, एंड तक देखिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ आपके कितने सही हो रहे हैं। अगर किसी साथी ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए देखते हैं यहाँ पर पहला प्रश्न, यथार्थ का विलोम है। यथार्थ का विलोम पूछा है, कृत्रिम, आदर्श, उचित, अनुचित। तो यहाँ पर हो जाएगा यथार्थ का विलोम विलोम शब्द आदर्श। कृत्रिम का होता है अकृत्रिम, उचित का अनुचित होता है, ये दोनों ही आपस में विलोम है। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा बी। नेक्स्ट है, आपको क्वेश्चन कैसे लगते हैं आप कमेंट सेक्शन ज़रूर बताएँ। हो सकता है आपको सिंपल लगे, लेकिन आपने इस बार रीट का पेपर देखा ही होगा, ज़्यादा टफ नहीं था, बहुत ही सिंपल था, तो क्या पता आपके भी सिंपल आ जाए। इसलिए आप सिंपल चीज़ों को इग्नोर ना करें और सिंपल चीज़ों को भी एक बार अपनी नज़रों के सामने से निकालें। तो इसलिए मैं आप, हो सकता है आपको सिंपल लगे और मैं सिंपल ही लेकर आई हूँ, ज़्यादा टफ नहीं है। तो चलिए देखते हैं दूसरा प्रश्न, जो क्षीण ना हो सके उसके लिए उपयुक्त शब्द है। जो क्षीण ना हो सके, यहाँ पर वाक्यांश के लिए पूछा गया, एक शब्द बताना है, अमीर, अपार, अक्षय, अनंत। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पे सी, अक्षय। नेक्स्ट है, वह अच्छों के साथ गाता है, मैं अच्छा है। संज्ञा है, विशेषण है, अवयव है या क्रिया विशेषण है। तो यहाँ पर वह अच्छों के साथ गाता है तो ये एक संज्ञा है। राइट आंसर रहेगा, राइट आंसर रहेगा ए, संज्ञा। नेक्स्ट है, जो अवयव, जो अवयव वाक्य में किसी शब्द के बाद लगकर उसे विशेष बल प्रदान करते उन्हें कहते हैं, प्रत्यय कहते हैं, निपात कहते हैं, उपसर्ग कहते हैं या विकारी शब्द कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए, जो अवयव वाक्य में किसी शब्द के साथ लगकर उसे विशेष बल प्रदान, अवयव पूछा गया तो प्रत्यय और उपसर्ग तो होगा नहीं, विकारी शब्द भी नहीं होंगे क्योंकि अवयव को कहा जाता है अविकारी। क्या कहा जाता है? अविकारी। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा बी, निपात। क्या हो जाएगा? बी, बी यानी कि निपात एक अवयव शब्द है, इसमें भी, भर, तक, तो इस तरीके के शब्द यानी बलपूर्वक शब्द प्रयोग किए जाते हैं। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर बी। नेक्स्ट है, जो शब्दांश, जो शब्दांश शब्द के पीछे जुड़कर अर्थ में परिवर्तन लाते हैं वे क्या कहलाते हैं? शब्द के पीछे जुड़कर, तो पीछे क्या जुड़ते हैं? प्रत्यय जुड़ते हैं। राइट आंसर रहेगा ए, प्रत्यय। उपसर्ग आगे जुड़ते हैं। ओके, निपात अवयव है। तो यहाँ पर देखिए ए यहाँ पर राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, लंबोदर इस समास का उदाहरण है। लंबोदर बहुत सी परीक्षाओं में आया हुआ प्रश्न है, बहुत सारे इसको आ, आते हुए भी गलत कर देते हैं। तो यहाँ पर लंबोदर का लंबा है उदर जिसका, उदर यानी कि आ, समझ सकते हैं पेट। तो लंबा है उधर जिसका किसका, गणेश जी का, यानी लंबोदर गणेश जी के लिए आता है। तो यहाँ पर तीसरा अर्थ निकल रहा है, इसलिए बहुव्रीहि समास होगा। बी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, बहुत अधिक बोलने वाला व्यक्ति वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। जो बहुत अधिक बोलता है, वक्ता, अधिवक्ता, प्रवक्ता या वाचाल। तो राइट आंसर रहेगा डी, वाचाल। नेक्स्ट है, सगोजी सागी जी किस लोकनाट्य के प्रसंग है? भवाई, चार में, तुला, कलंगी या रम्मा। तो यहाँ ये यहाँ पर एसएसटी का प्रश्न आ गया, यानी कि जी के संबंधित प्रश्न आ गया है। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा ए, भवाई। नेक्स्ट है, साधु का विलोम, साधुनी, सन्यासिनी, साध्वी या असाधु। तो साधु का क्या हो जाएगा? असाधु। राइट आंसर रहेगा डी। विग्रह का विलोम शब्द होगा संधि, अविग्रह, आग्रह या ग्रहण। तो यहाँ पर देखिए संधि का सॉरी विग्रह का मतलब होता है अलग अलग विग्रह करना। तो यहाँ पर संधि को हो जाएगा, संधि का मतलब होता है जोड़ना। तो राइट आंसर यहाँ पर रहेगा ए, संधि। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक ब्रज भाषा की नहीं है? सूरसागर, विनय पत्रिका, रामचरितमानस या बिहारी सस्य। तो यहाँ पर जो तीसरा ऑप्शन है रामचरितमानस तुलसीदास जी की रचना है, यह अवधी भाषा में लिखी गई है। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा सी, ये ब्रज भाषा में नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित वाक्य को उचित मुहावरा लगाकर पूरा करें। यहाँ पर मुहावरा दिया गया है, इसको पूरा करना है। परस्पर विरोधी दलों का सहारा लेना, कब्र खोदना है, अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना है, जान जोखिम में डालना है या सूरज को दिमक दिखाना है। तो यहाँ पर देखिए परस्पर विरोधी दलों का सहारा लेना अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारने जैसा है। तो राइट आंसर ये रहेगा यहाँ पर बी। नेक्स्ट है, सिद्धांतहीन व्यक्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सी लोकोक्ति आएगी? सिद्धांतहीन, खाए तो पछताए, ना खाए तो पछताए, गंगा गए गंगादास, यमुना गए यमुना दास, चिकने घड़े पर पानी नहीं ठहरता, चोरी चोरी से जाए पर हेरा फेरी से ना जाए। सिद्धांतहीन व्यक्ति के लिए कौन सा आ, कौन सी लोकोक्ति उपयुक्त रहेगी? तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर बी। नेक्स्ट है, जो शब्दांश शब्द से पहले जुड़कर अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं उन्हें क्या कहते हैं? प्रत्यय कहते हैं, बाद में उपसर्ग जुड़ते हैं। तो राइट आंसर, सॉरी उपसर्ग यहाँ पर राइट आंसर रहेगा, उपसर्ग पहले जुड़ते हैं, प्रत्यय बाद में जुड़ते हैं। तो बी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिंदी भाषा में कितने वचन होते हैं? दो होते हैं, कौन से? एक वचन और बहुवचन। संस्कृत में तीन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। और हिंदी में कितने होते हैं? दो ही होते हैं। नेक्स्ट है, अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद हैं? चार है, आठ है, सात है या पाँच है? तो अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद होते हैं कितने? आठ। कितने होते हैं? आठ। नेक्स्ट है, जैसे संकेतार्थक है, विधिवाचक है, ये सब क्या है, अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद है। नेक्स्ट है रचना के आधार पर वाक्य के भेद बताना है। तो रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं। एक होता है मिश्र, आ, मिश्र, एक, आ, एक होता है संयुक्त और एक होता है सरल। यानी कि अर्थ के आधार पर आठ होते हैं और रचना के आधार पर तीन होते हैं, सरल, संयुक्त, मिश्र। तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा ए, तीन भेद। अगला प्रश्न है, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी होती है? ग्यारह। ग्यारह होती है। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, ये होते हैं स्वर। जो आम और अह है ये स्वर की गिनती में नहीं आते, ये होते हैं अयोगवाह। ओके, तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा सी, ग्यारह। नेक्स्ट है, निम्नलिखित वाक्य का रचना के आधार पर भेद बताना है। जो मेहनत करता है उसे सफलता मिलती है। सरल वाक्य है, संयुक्त है, मिश्रित है या फिर ऊपर में से कोई नहीं है। तो यहाँ पर जो मेहनत करता है उसे सफलता मिलती है, ये एक प्रधान वाक्य और इस पर ये आश्रित वाक्य सफलता मिलती है। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर मिश्रित वाक्य। संयुक्त वाक्य में किंतु, परंतु और अथवा इस तरीके से जो योजक योजक शब्द आते हैं, लेकिन संबंधवाचक शब्द आते हैं, लेकिन मिश्रित वाक्य में समुच्चय बोधक आता है, जो मेहनत करता है उसे सफलता मिलती है। तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तुर्की भाषा से हिंदी में आया? चाय, रिक्शा, कमरा, कैंची। तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा डी, कैंची एक तुर्की भाषा का शब्द है। नेक्स्ट है ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से भाषाओं में से किस भाषा को संविधान में राजभाषा का दर्जा मिल दिया गया है? उर्दू, हिंदी, फारसी, अंग्रेजी। तो राइट आंसर रहेगा बी, हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया गया है। ट्वेंटी टू, वाच्य कितने प्रकार के होते हैं? आठ, पाँच, चार और नेक्स्ट ऑप्शन है तीन। तो वाच्य होते हैं कितने प्रकार के? तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? कर्म, कर्मवाच्य, भाववाच्य और एक और कौन एक होता है कर्तृवाच्य। कर्तृ, कर्म और भाववाच्य, ये तीन प्रकार के वाच्य होते हैं। राइट आंसर आएगा डी। नेक्स्ट है, जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते क्या कहलाते हैं? क्रिया विशेषण कहलाते हैं। संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा बी, क्रिया विशेषण। निम्नलिखित संधि विच्छेद में से यण संधि का उदाहरण बताना है। नारी धन इंद्र, नारिंद्र, ये तो दीर्घ संधि हो गई। शुभ धन इच्छा, शुभेच्छा, ये गुण संधि हो गई। मत धन ऐक्य, मतैक्य, ये वृद्धि संधि हो गई। यानी ये दीर्घ है, ये गुण है और ये वृद्धि है। तो यहाँ पर परिधन आवरण बनेगा पर्यावरण। क्या बनेगा? पर्यावरण। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर डी। नेक्स्ट है, पेड़ से पत्ता गिरता है वाक्य में कौन सा कारक है? यहाँ अलग होने की क्रिया है, यानी अलग होने का भाव है, तो करण कारक, करण कारक में के द्वारा होता है, तो यहाँ पर अपादान कारक होगा, यानी कि सी यहाँ पर सही हो जाएगा।
यानी 25 जो क्वेश्चन है उसका राइट आंसर रहेगा अपादान कारक। पेड़ से पत्ता गिरता है, हिमालय से नदी निकलती है, इस तरीके से अपादान कारक होता है, यानी कि अलग होने के भाव में। निम्नलिखित में अशुद्ध शब्द बताना है, मान्य, नियम, पौरुष, व्याप्त या प्रेयसी। तो यहाँ पर जो फर्स्ट है यानी कि ए ऑप्शन है ये गलत हो जाएगा, यानी कि राइट आंसर ए यहाँ पे रहेगा। माननीय नहीं होता है, माननीय होता है। क्या होता है? माननीय। तो यहाँ पर ए राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, कपटी मित्र के लिए निम्नलिखित में से कौन सा मुहावरा कान का कच्चा होना, काला अक्षर भैंस बराबर, आस्तीन का सांप या अक्ल का दुश्मन। तो राइट आंसर रहेगा आस्तीन का सांप, यानी कि सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संकर है? संकर का मतलब होता है देशी और विदेशी शब्द से कोई शब्द बना हुआ, उसे बोलते हैं संकर। मयूर, शिक्षा, सेठ, रेलगाड़ी। तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा डी, रेलगाड़ी। रेलगाड़ी ये संकर शब्द है, एक विदेशी और देशी शब्द से बना हुआ। नेक्स्ट है, जिसे जीता ना जा सके उसके लिए उपयुक्त शब्द बताना है। तो राइट आंसर रहेगा ए, अजय। नेक्स्ट है, यशोधरा संधि का उदाहरण है, यानी किस संधि का उदाहरण है? अयादि स्वर संधि, यण स्वर संधि, विसर्ग संधि या फिर दीर्घ संधि। तो यशोधरा का संधि विच्छेद होगा यशधन धरा, यशधन धरा, यानी कि विसर्ग आ रहा है तो यहाँ पर सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा विसर्ग संधि। नेक्स्ट है, कमल के समान नयन है में समास का भेद है। कमल के समान नयन यानी कमल नयन, तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा सी, कर्मधारय। नेक्स्ट है, दो शब्दों, वाक्यांशों, वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? समुच्चय बोधक, संबंध बोधक, विस्मयादि बोधक या क्रिया विशेषण। तो 32 का राइट आंसर रहेगा समुच्चय बोधक, ए समुच्चय बोधक। दो शब्दों, दो वाक्यांशों और वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द समुच्चय भेदक, बोधक कहलाते हैं। 33 निम्नलिखित में से कौन सा विलोम शब्द त्रुटिपूर्ण है? अपेक्षा का उपेक्षा होता है, अग्रज का अनुज होता है, आदान का प्रदान होता है। लेकिन यहाँ पर देखिए थर्ड ऑप्शन उन्नत का अवगत नहीं होता है, उन्नत का होता है अवनति, है ना। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा सी। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आती है, क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि वो भी सॉल्व करें, अपना मूल्यांकन करें। और किसी साथी ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। यहाँ पर नेक्स्ट है, गरीबी, गरीबों को वस्त्र दो, वाक्य में कौन सा समास है, सॉरी कौन सा कारक है? गरीबों को, कर्ता ने कर्म को, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा बी। नेक्स्ट है 35, कनक शब्द का निम्नलिखित में से कौन सा अर्थ नहीं है? सोना होता है, धतूरा होता है, गेहूं होता है, लेकिन समूह नहीं होता है। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर सी।
थर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा मुहावरा सही लिखा है, ये पूछा है। दो दिन की हुकूमत, ये गलत है। पत्थर का जवाब ईंट से देना नहीं होता, ईंट का जवाब पत्थर से देना होता है। नो नो आंसू रोना, ये भी गलत है। तो यहाँ पर यानी कि डी ऑप्शन सही रहेगा। डी देखिए क्या होगा, अब तब करना यानी बात को टालना, तो यहाँ पर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा वाक्य शुद्ध है? मेरी साइकिल सबसे तेज दौड़ती है, मित्रों को काट कर केक खिलाओ, मित्रों को केक काट कर खिलाओ, ये तो गलत हो गया। घोड़ा सर पर दौड़ता है, ये भी गलत हो, हो गया, क्योंकि घोड़ा तेज ही दौड़ता है तो यहाँ पर सर पर नहीं आएगा, या तो दौड़ रहा है यहाँ पे जा नहीं आएगा। कार टूटकर टहनी पर गिर गई, टहनी टूटकर कार पर गिर गई, या, यानी कि ये भी गलत हो जाएगा। तो राइट आंसर रहेगा मेरी साइकिल सबसे तेज दौड़ती है, ए यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में शुद्ध शब्द है सलोचनी, प्राप्ति, दैहिक। यहाँ पर फर्स्ट अनाथ शब्द सही है, सलोचनी गलत है, प्राप्ति में छोटी की मात्रा आती है और दैहिक में बड़ा ए आता है, तो राइट आंसर रहेगा ए। नेक्स्ट है थर्टी नाइन, संज्ञा कितने प्रकार की होती है? आठ, पाँच, चार, तीन। ये कंफ्यूजन क्वेश्चन है, बहुत सारे पाँच बताएंगे, बहुत सारे तीन बताएंगे, तो मैं आपको कंफ्यूजन दूर कर देती हूँ। संज्ञा तीन प्रकार की होती है, कितने प्रकार की होती है? तीन, भाववाचक, जातिवाचक और व्यक्तिवाचक। कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की, यानी इसका राइट आंसर रहेगा तीन। अब दो और कौन सी होती है? जातिवाचक में माना जाता है दो और को, एक होता है द्रव्यवाचक और एक होता है समूहवाचक। यानी मूल रूप से संज्ञा तीन प्रकार की होती है, तो इसलिए राइट आंसर रहेगा यहाँ पर डी तीन। नेक्स्ट है पृष्ठ का अर्थ है, पृष्ठ का मतलब होता है पीठ, तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर बी। अगला है निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित शब्द क्या है? नल बूंद बूंद टपक रहा है, तो राइट आंसर यहाँ पर रहेगा क्रिया विशेषण। फोर्टी टू, जिसका इलाज ना हो सके उसके लिए एक शब्द बताना है, असाध्य, दुसाध्य, साधनहीन या श्रम साध्य, तो राइट आंसर रहेगा ए असाध्य। फोर्टी थ्री, निम्नलिखित में कौन सा शब्द शुद्ध है? परीक्षा, बीमारी, आशीर्वाद, पारलौकिक। तो राइट आंसर यहाँ पर रहेगा कौन सा शब्द शुद्ध है? परीक्षा में बड़ा ही आता, आशीर्वाद यहाँ पर बड़ा ही आता, पारलौकिक यानी यहाँ पर डी सही हो जाएगा पारलौकिक। नेक्स्ट है फोर्टी फोर, सापेक्ष का विलोम शब्द है असापेक्ष, निष्पक्ष, निरपेक्ष, आपेक्ष। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर सी, सापेक्ष का होता है निरपेक्ष। फोर्टी फाइव है वहाँ कौन खड़ा है, वाक्य में सर्वनाम का भेद है। वहाँ कौन खड़ा खड़ा है, कौन आ गया तो आपको पता होना चाहिए कौन एक प्रश्नवाचक है, तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पे बी प्रश्नवाचक। वैसे सर्वनाम कितने होते हैं? ग्यारह होते हैं।
प्रश्नवाचक यहाँ पर सर्वनाम ग्यारह होते हैं, लेकिन सर्वनाम के भेद कितने होते हैं? वो होते हैं छः। तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा बी। नेक्स्ट है फोर्टी फाइव, यह सूर्य का पर्यायवाची नहीं है। यहाँ पर सूर्य का पर्यायवाची नहीं है दिनकर, सविता, केसरी और भास्कर। तो राइट आंसर रहेगा सी, केसरी सूर्य का पर्यायवाची नहीं है। फोर्टी सेवन, जिस स्त्री का पति जीवित है उसके लिए उपयुक्त शब्द है, तो क्या हो जाएगा? सधवा, और जिसका पति नहीं होता उसे कहते हैं विधवा। तो राइट आंसर रहेगा बी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा शब्द शुद्ध है? सॉरी, शुद्ध वाक्य बताना है। बकरी का ताकतवर दूध होता है, बकरी का दूध ताकतवर होता है, दूध ताकतवर बकरी का होता है, होता है दूध, यानी ये दो ऑप्शन तो बिल्कुल गलत है। अब आपको इन दोनों में कंफ्यूज होता है, बकरी का ताकतवर दूध होता है, बकरी का दूध ताकतवर होता है, तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा बी, बकरी का दूध ताकतवर होता है। फोर्टी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? अनजान, पत्ता, सच या घोटक। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर डी, घोटक। फिफ्टी और अंतिम प्रश्न है, माथा ठनकना मुहावरे का अर्थ है। माथा ठनकना यानी कि किसी पर शक होना, तो राइट आंसर रहेगा बी। नेक्स्ट है, चलो एक और प्रश्न देख लीजिए। उत्थान का विलोम शब्द पूछा है, पतन, सौम्य, आगत, अस्ताचल। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर ए, पतन। ओके फ्रेंड्स, इन प्रश्नों को कीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आपके कितने सही हो रहे हैं। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।